Hello friends, welcome back to Bloom Garden. Friends देखिए, ये Hibiscus का प्लांट है और इसमें कितनी अच्छी कलियां भी बन रही हैं और फ्लावरिंग भी हो रही है। और आज मैंने देखा कि इनकी पीली पत्तियां थीं, कुछ फ्लावर इनके सूखे हुए थे, तो इसमें White flies मुझे नज़र आई उड़ते हुए। ये देखिए, आपको दिख रही होंगी। तो जो ये White flies होती हैं ये पत्तियों के पीछे छुपी रहती हैं और उनका जो है रस पीती रहती हैं। देखिए मैं आपको दिखाऊंगी, ये देखिए पत्तियों के पीछे ही ये सब हैं और छुपी रहती हैं और उनका पत्तियों का रस जो है ये पीती रहती हैं। ये देखिए, और आप देखेंगे कि पत्तियों के पीछे तो ये देखिए उड़ी ना, तो ये इस तरीके से हल्का सा टच करेंगे तो उड़ेंगी। तो ये पत्तियों के पीछे आपको जो हल्के हल्के देखिए पैचेस भी नज़र आ रहे होंगे, तो ये उसका रस पीती हैं, तो इसलिए इस तरह हो जाती हैं। इस प्लांट के बगल में ये सौंफ का भी पौधा है और आसपास इसके चारों तरफ बहुत सारे प्लांट्स हैं। तो अगर एक प्लांट में ये होता है तो ये दूसरों में भी इन्फेक्शन फैला देता है। इस तरीके से इनके अंडे सब जगह जा कर के और दूसरे में भी कर देते हैं। ख़ास तौर से ये Hibiscus में ही होता है। तो अगर इस तरह नज़र आए तो बस सबसे पहला काम हमें करना है कि बस पानी से अच्छी तरीके से तेज़ शावर देना है, सादे पानी से पहले। तो इससे क्या होगा, इसमें जो अंडे होते हैं ये White flies भी उड़ जाएंगी और पानी के प्रेशर से वो भी गिर के मर जाएंगी और जो अंडे होंगे वो भी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, गिर जाएंगे। फिर इस तरीके से आप अगर इसको करते हैं और फिर कुछ देर के बाद जब पत्तियां सूख जाएं, 1-2 घंटे 3 घंटे के बाद आप इसे देखें, इसमें फिर से आपको नज़र आता है, तो आप फिर नेक्स्ट डे इस तरह करें। तो इस तरह अगर नहीं जाता है 2-3 बार करने से, भागती नहीं है, ख़त्म नहीं होती हैं, जल्दी ख़त्म नहीं होती एक बार आने के बाद, तो अब फिर आप क्या करें कि इसमें जो है किसी इस तरीके की पेस्टिसाइड का स्प्रे करें। केमिकल का भी आप कर सकते हैं, मेरे पास एक है, अभी दिखाती हूँ। लेकिन केमिकल से ये जो है जल्दी भागते नहीं हैं, इनका रेसिस्टेंस इनके अंदर बन जाता है। तो आप इसको क्या करें कि इसके ऊपर जो है मैं भी एक ऑर्गेनिक बताती हूँ इसमें स्प्रे करना। और फ्रेंड्स देखिए, वॉश करने के बाद 4 घंटे के बाद अब यहाँ पर देखिए शेड आ गया है। तो अब मैं इसमें जो है ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का स्प्रे करूँगी। और आप लोग देखिए वॉश करने के बाद ही इसमें सारी White flies भाग चुकी हैं, कोई भी नज़र नहीं आ रही है। फिर भी प्रिकॉशनरी करना है क्योंकि एक दो भी छुट्टी होंगी तो ये फिर तेज़ी से बढ़ जाएंगी। तो चलिए दिखाती हूँ मैं आपको कि वो क्या पेस्टिसाइड है ऑर्गेनिक।
और आप चाहें तो केमिकल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका है White flies को कंट्रोल करने का ये ऑर्गेनिक। और ये देखिए, ये है नीम ऑयल। देखिए इस बॉटल में जो आप देख रहे हैं ना, नीम ऑयल ही है। और इसको मैंने इस बॉटल में चेंज किया क्योंकि मेरा वो बॉटल जो है क्रैक हो रहा था, तो इसमें चेंज कर लिया। तो 1 चम्मच ये नीम ऑयल मैंने इसमें मिलाया है। और देखिए ये नीम ऑयल घुलता नहीं है इस तरह डायरेक्टली पानी में। 50 ml मैंने ये पानी लिया है अलग से। और इसमें मैंने एक केमिकल मिलाया है, ये है डिश वॉशिंग लिक्विड। ये भी 2-3 ड्रॉप कह सकते हैं, इतना मैंने बस डाला है, 2-3 ml है। और इसको जब मिलाया तो देखिए ये अच्छे तरीके से घुल गया। और अब इसको मैंने ये 1 लीटर पानी इस बॉटल में है, इसमें मिलाएंगे। तो अब इसको टाइट करके ये जो हमारा Hibiscus का प्लांट है, इसको आप जब भी देखिए, अब हम करने जा रहे थे, यहाँ पे 2-2.5 का करीब है, तो इस टाइम कर रहे हैं क्या, ताकि ये धूप भी चली जाए और यहाँ पर अच्छी तरीके से दिन के उसमें ये पत्तियाँ जो हैं दिखाई भी पड़ेंगी, कीड़े भी मुझे दिखाई पड़ेंगे, White flies जो हैं। तो इस तरह आप सुबह के टाइम या तो एकदम करें या थोड़ा सा जो है जब शेड रहे वहाँ पर करें। तो पत्तियों के पीछे की तरफ और जो भी कलियां हैं सब पे अच्छी तरीके से इसका स्प्रे करके छोड़ देना है। और फिर नेक्स्ट डे इसको हम देखेंगे कि इसमें White flies का अटैक कितना है। तो इसको कई दिन तक लगातार करना या एक एक दिन छोड़ के करना है। 2-3 दफ़ा आप जब इसको करेंगे इस तरीके का स्प्रे ना, तो ये White flies का कंट्रोल करीब करीब ख़त्म रहेगा। और जब भी आप इसको स्प्रे करते हैं तो आसपास की जितनी भी प्लांट्स आपके हैं, चाहे वो आपके फ्लावरिंग हो चाहे आपके फोलिएज हो, सब में इसको स्प्रे करें, क्योंकि ये उड़ उड़ के फिर दूसरी जगह जाएंगी और आपके गार्डन से ख़त्म नहीं होती हैं। तो इस तरह से इसका कंट्रोल करना है। ये देखिए, जो मैं केमिकल वाला डेसी बैन ये यूज़ करती हूँ, इसमें छोटा सा डेल्टा मेथ्रिन लिखा है। ये केमिकल पेस्टिसाइड है। अगर आपके यहाँ इमिडाक्लोप्रिड या कोई और नाम से मिलता है तो आप लोग उसका भी जो इंस्ट्रक्शन है उसके हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स देखिए, नेक्स्ट डे मैंने देखा इसको, तो इसमें वही फ्लावर देखिए हम मुरझाना शुरू हो गया। Hibiscus के एक ही दिन फ्लावर चलता है और सारी पत्तियाँ इसकी देखिए नीम ऑयल का स्प्रे करने से नीचे से पूरी White flies भाग चुकी हैं। एक भी मुझे White flies तो नज़र नहीं आ रही हैं, और हो सकता है नीचे आपको दिख जाए, लेकिन मुझे नहीं दिख रही हैं, एक भी नहीं है। तो इस तरीके से देखिए कितना असर इसका हुआ। और अब मैं आज फिर करूँगी। और फ्रेंड्स देखिए, आज तीसरा दिन है और नया फूल भी इसमें खिला हुआ है और पुराने फूल पूरे तरीके से सूख चुके हैं। और देखिए कि एक भी White flies अब नज़र नहीं आ रही है। तो इस तरीके से अगर आप लोग नीम ऑयल का स्प्रे करके इसका ट्रीटमेंट करते हैं, मैंने 2 बार किया है और आज फिर करूँगी। तो 3 बार तक आप करें, या नहीं जाता है तो आप और 3-4 दफ़ा कर लें। तो इससे आपके देखिए फूल जो सूख गए थे पूरे अब गिरने लगे हाथ लगाने से, तो आपके जो है प्लांट से Hibiscus के पूरी तरीके से White flies का अटैक ख़त्म हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को subscribe करिए। Thank you.